भूख जो है इंसान को कुछ भी करने के लिए विवश कर देती है, ये यहाँ पर हम देख सकते हैं। अपना पेट भरने के लिए अपनी बच्ची को बेचकर उससे जो पैसे मिले उससे वो अपना जीवन यापन कर रही है। रामी अपने पेट की आग बुझाने के लिए उतने भाव में भी चावल लेने के लिए तैयार हो जाती है। प्रणाम, मैं रिहाना यस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे B.B.A के फर्स्ट Semester के जितने भी विद्यार्थी हैं, फिर से मेरी कक्षा में आपका स्वागत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आपको फर्स्ट Semester में जो आपके लिए पाठ्य पुस्तिका है उसके अंतर्गत जो आपके लिए कहानी है YEK BACHI KI KIMAT, इस कहानी के बारे में आज मैं आपको जानकारी दूंगी। पहले हम इस कहानी के जो कहानीकार है धर्मवीर भारती, इनके बारे में संक्षिप्त में जानेंगे। धर्मवीर भारती जो कि इनका जन्म जो है 25 दिसंबर 1926 को इलाहाबाद में हुआ। फिर इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं वो है ठंडा लोहा, अंधा युग, कानुप्रिया, सात गीत वर्ष, सृष्टि का आखिरी आदमी, इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं। और इनकी जो मृत्यु है वो 5 दिसंबर 1997 में हुई। इनकी मृत्यु 5 दिसंबर 1997 में इनकी मृत्यु हुई थी। तो जो आपके लिए इन्होंने जो कहानी लिखी है इस Semester जो आपके लिए है YEK BACHI KI KIMAT, इसमें अकाल के बाद जो दृश्य होता है उसका यहाँ पर बहुत अच्छी तरह से इन्होंने चित्रण किया है। जो मनुष्य की जो दुर्दशा होती है, जहां पर अकाल आने के बाद जहां सूखी पड़ जाती है, सभी खाने के लिए किस तरह से बेचैन हो जाते हैं। भूख जो है वो बर्दाश्त ना करते हुए मनुष्य कहाँ तक कहें अपने जीवन को यापन करने के लिए किस तरह से वो कहें अपने बच्चों को तक बिका सकता है, अपने बच्चों के प्राण को बचाने के लिए किस तरह से कहें अपनी ममता को भी त्याग करते हुए, इसी पर दर्शाई हुई एक छोटी सी कहानी है YEK BACHI KI KIMAT, जहां पर माँ अपनी बच्ची के जीवन को बचाने के लिए और अपने भूख की आग को मिटाने के लिए किस प्रकार अपनी बच्ची का सौदा करती है और समाज में कुछ लोग जो हैं गरीबों पर किस तरह से अत्याचार करते हैं, इस पर दर्शाई हुई कहानी है। पहले हम इस कहानी के पात्र हैं उनके बारे में जानेंगे। इस कहानी के पात्र रामी और एक बच्ची बिंदु और बनिया इस कहानी के पात्र हैं। रामी इस कहानी की जो मुख्य किरदार है और उसकी बच्ची।
और रामी की एक सहेली और गांव में एक दुकानदार, इतने इस कहानी के पात्र हैं। आपकी कहानी इस प्रकार शुरू होती है कि यहाँ पर अकाल के समय का करुणा दृश्य चित्रित किया गया है। कहानीकार ने अकाल के समय की इंसान की मनोदशा को घटनाक्रम में वर्णित करते हुए यह सिद्ध करने का सफल प्रयास किया है कि भूख इंसान को कुछ भी करने को बाध्य कर सकती है। इस कहानी में जो अकाल के समय का जो चित्रण है, किस तरह से उस अकाल में इंसानों की दशा हो जाती है, इस पर क्या है, इस पर जोर देते हुए कहानीकार ने इस कहानी को रचा है। फिर अकाल के समय मनुष्य की जो मनोदशा है, उसकी मानसिक स्थिति जो है, उस पर भी क्या है, इन्होंने घटनाक्रम से वर्णित यहाँ पर किया है, उसका वर्णन जो है यहाँ पर किया है और ये सिद्ध करने का सफल प्रयास किया है मनुष्य भूख के कारण और क्या है, भूख जो है इंसान को कुछ भी करने के लिए विवश कर देती है, ये यहाँ पर हम देख सकते हैं। तब दो भूख मारे आपस में बातचीत करते हुए एक ही सवाल पूछते हैं कि तुम कब से भूखे हो। ऐसे वार्तालाप में रामी को पता चलता है। देखिए यहाँ पर जबकि एक दो भूख से मारे हुए एक दो औरतें जब मिलती हैं, यहाँ पर बिंदु और जो है रामी दोनों सहेलियां हैं, ये मिलती है तो आपस में पहली यही बात करती है कि आप कितने दिनों से भूखे हो। यहाँ पर दो भूख मारे यानी बिंदु और रामी आपस में दोनों बातचीत करते हैं और सवाल पूछते हैं कि तुम कब से, कितने दिनों से भूखे हो। तो इस वार्तालाप में रामी को पता चलता है कि जो बिंदु ने अपनी बच्ची को एक पंजाबी के हाथों में बेच दिया है, क्योंकि बच्ची भी भूखी थी और अपना पेट भरने के लिए अपनी बच्ची को बेचकर उससे जो पैसे मिले उससे वो अपना जीवन यापन कर रही है। ये जब पता चलता है तो क्या है, रामी आग बबूला हो जाती है, यानी उसे बहुत ज्यादा ही क्रोध आ जाता है और वो लगती है कि हत्यारिन अपनी बच्ची के हार्ट बेचकर पेट भर रही है।
तेरी जुबान नहीं कट गई और तेरे हाथ नहीं टूट गए बेचने वक्त। बिंदु ने एक दयनीय दृष्टि से रामी की ओर देखा और सर झुकाकर चुपचाप चली गई। पर रामी के मन को महसूस रही थी। दो हफ्ते बाद रामी के तेरह वक्त के फाके हो चुके थे। वहां पर अपनी बच्ची को बेचकर क्या है जो उससे पैसे मिले उसका जीवन यापन कर रही थी। तो इन दोनों में जब बातें होती है तो उसे रामी को बिंदु बताती है कि उसने अपनी बच्ची को बेच दिया एक पंजाबी के हाथों और उसी पैसों से वो अपना पेट भर रही है। उस वक्त रामी को बहुत ज्यादा क्रोध आता है और वो उसे कुछ गालियां बकने लगती है। वो कहते हैं कि यानी अपनी बच्ची की हत्या करने वाली एक हत्यारन, तुम्हारी जुबान क्यों नहीं कट गई, तुम्हारे हाथ क्यों नहीं कट गए, जबकि तुमने अपनी बच्ची को बेचा था। इस तरह से उस पर क्रोधित होकर क्या है ये रामी बिंदु को कहती है। इसके बाद दो हफ्ते बीत जाते हैं। रामी दो हफ्तों के बाद जो है रामी के तेरह दिन के फाके लग जाते हैं। यानी रामी के घर में कुछ अनाज नहीं था, तेरह दिन से वो भूखी रहती है। तो एक दिन सुबह रामी की आंख खुली, बदन में बेहद कमजोरी थी। जाने कौन सी चीज नसों को इलास्टिक की तरह खींच रही थी। पलकों पर जैसे पहाड़ लादे थे। उसने फौरन हाथ बढ़ाकर अपनी बच्ची को टटोला और गौरव से और स्नेह से देखा। बच्ची ने आंखें खोली और कुछ कहने की कोशिश की, मगर कहा ना पाई और अजब तौर से मुंह खोलकर हाफने लगी। जब तेरह दिन के फाके लगे थे तो इसकी बच्ची भी भूखी थी। बहुत दया की एक स्थिति थी, करुणा की एक स्थिति। यहाँ पर माँ और बेटी दोनों बहुत भूखे हैं तेरह दिनों से। रामी के शरीर में बहुत ज्यादा ही कमजोरी आ गई है और वो क्या है बहुत कमजोरी से अपने हाथ को बहुत मुश्किल से क्या है आगे बढ़ाकर अपनी बच्ची को टटोलने लगती है और क्या है अपनी बच्ची को क्या है सर पर हाथ फहराती है। तो क्या है उसके पलकें जैसे कि उसके पलकों पर पहाड़ लद गए हो, इस तरह से उसकी पलकें भारी हो गई थी और उसके नसें जो है इलास्टिक की तरह हो गई थी। बहुत ही उसके शरीर में कमजोरी थी क्योंकि तेरह दिन के फाके लगे हुए थे, यानी तेरह दिन से उसने कुछ नहीं खाया था। यहाँ अपनी बेटी को प्यार से उसके सर पर हाथ फहराती है। बच्ची ने आंख खोल ली, यानी उसकी बच्ची आंख खोलती है और कुछ कहने का प्रयास करती है, लेकिन मुंह खुला का खुला रह जाता है, वो कुछ कह नहीं पाती।
इस तरह का एक दृश्य वहां पर होता है और वो हाफने लगती है। उस वो बच्ची क्या है, भूख के मारे कुछ कह नहीं पाती, हाफने लगती है। अपनी बच्ची के लिए पानी लाने टिन का डब्बा लेकर गई, पर उससे नल की टोटी नहीं घूम पाई। फिर उसने टोंटी को मुंह और दांतों से खोलने का प्रयास किया, पर उसके मुंह से खून निकला और डिब्बे में गिर पड़ा। वह अपने आप को संभाल कर डिब्बे को नल के सामने जमा हुआ गड़े के मटमैल पानी से धोया। पानी खून की वजह से लाल हो गया। हिल्लोरों से पानी भर तैरते हुए सैकड़ों मच्छर हवा में भिन भिनाने लगे। यहाँ पर ऐसा दृश्य है जबकि उसकी बेटी हाँफ रही है, तो रामी उठती है और एक टिन का डब्बा लेकर पानी लाने के लिए चल पड़ती है और नाली के पास जाती है, लेकिन वो नाली को खोल नहीं पाती और इसी वजह से वो अपने दांतों और मुंह से खोलने का प्रयास करती है, लेकिन उसके मुंह में चोट लगकर उसमें से खून निकल आता है। उसके मुंह से, दांतों से खून निकल आता है और वो जो डिब्बा है उसमें पड़ जाता है। और वहां पर नाली के नीचे जो पानी जमा हुआ था, जो कि बहुत मैला सा पानी था, तो उसी पानी में उस डिब्बे को वो धोने लगती है। कुछ पानी को इधर-उधर हिलाते हुए उससे कुछ पानी वो भरने का प्रयास करती है, लेकिन उस जो गड़े में पानी खड़ा हुआ था वहां पर सैकड़ों मक्खियां, मच्छर जो है भिन भिना रहे थे। ऐसा एक दृश्य वहां पर था। लेकिन रामी फिर भी अपनी बच्ची के लिए उसी से कुछ पानी को हिटाते हुए और जो खून भी उस गड़े में पड़ा हुआ था, लाल हो गया था, उसी को हिलाकर थोड़ा सा पानी उससे ले लेती है। रामी ने एक कोने से नियार कर पानी उस डिब्बे में भरा और बच्ची के सूखे हलक में पानी को डाल दिया। रामी प्यार के साथ हाथ फेर कर बोली, बेटी। बेटी ने भूख माँ कहा। तब रामी ने सोचा कि बच्ची तो मरणासन हो जाती है। तब वो कहती है, इससे तो अच्छा कि वह पंजाबी के पास आराम से रहेगी। देखिए, उसने पानी लेने के लिए गई थी और खून पड़ने की वजह से और क्या है बहुत गंदा हो गया था और सैकड़ों मच्छर मक्खियां वहां पर भिनभिना रहे थे। उसी पानी को एक कोने से क्या है लेकर आती है और अपनी बच्ची के मुंह में उसे डाल देती है। फिर जो है जो मटमैल पानी था उसी को पिलाती है और बच्ची क्या है अब जब वो बात करती है तो कहती है कि माँ भूख।
यानी उसे बहुत भूख लगी थी उस बच्ची को। तो यहाँ पर रामी जो है वो सोचने लगती है, अगर मैं अपनी बच्ची को पंजाबी के पास भेज दूं तो क्या है, वो कुछ तो जीवित रहेगी, वो तो जीवित रहेगी, नहीं तो ये नहीं तो ये मर जाएगी। ये सोचते हुए वो क्या है, मन में यही सोचती है कि उसे पंजाबी के पास भेज दे ताकि वो जीवित तो रहे। फिर वह भी अतः अपनी बच्ची को बहुत मोल भाव करके पंजाबी को मात्र अठन्नी में बेच देती है। फिर क्या है, एक बार तो रामी अपनी बच्ची को बेचने का जब उसके मन में ख्याल आता है तब वो क्या है, अपनी ममता को सामने देखकर बच्ची को बेचने का निर्णय लेती है। लेकिन फिर बच्ची की दशा को देखकर वो क्या है, अपनी ममता को भूल बैठती है ताकि बच्ची का जीवन तो बच जाए, बच्ची के प्राण तो बच जाए। इसीलिए वो पंजाबी के पास अपनी बेटी को ले जाकर केवल अठन्नी में, केवल क्या है, अठन्नी में उसे पंजाबी के हाथ बेच देती है। सिर्फ अठन्नी में बहुत मोल भाव करके अपनी बच्ची को बेचती है और उस अठन्नी से अपनी पेट के आग बुझाने के लिए बनिए की दुकान पर चावल खरीदने पहुंचती है। बनिया पहले से चार आने सेर खरीदे हुए चावल को दो रुपए से बेचने का भाव बतलाता है। फिर क्या है, जो अठन्नी में बेची हुई अपनी बच्ची को उस अठन्नी को लेकर बनिए के दुकान जाती है। फिर वहां पर एक बनिया जो बहुत ही स्वार्थी था, वो क्या है, जो चावल उसने कम दाम में खरीदे थे उसका दाम जो है वो दो रुपए से बेच रहा था। लेकिन रामी अपने पेट की आग बुझाने के लिए उतने भाव में भी चावल लेने के लिए तैयार हो जाती है। रामी इस दर पर भी चावल लेने को तैयार हो जाती है। तभी बनिए के मन में ठगी का विचार प्रबल हो उठता है और वह उसकी अठन्नी को अपने गले की खोटी अठन्नी से बदल देता है और रामी को फटकार लगाकर नौकरों से धक्के दिलवाकर भगा देता है। नौकर ने खोटी अठन्नी उठाकर बनिए को दे दी और बोला, रख लो लाला, फिर किसी मौके पर काम आ जाएगी। यहाँ पर जो एक स्वार्थी बनिया है वो अभी क्या है, कम दर पर जो चावल उसने खरीद कर लाया था उसे दो रुपए से बेचने लगा था, लेकिन अपने भूख की आग को मिटाने के लिए रामी ने उस दर पर भी चावल लेने को तय कर लेती है और जब वो अठन्नी बनिए को देती है तभी बनिए के मन में ठगी आ जाती है। इसको ठगने के लिए वो अपने गले में पड़ी हुई एक खोटी अठन्नी जो है इसकी अठन्नी से बदल देता है और उसको डांटते हुए, फटकारते हुए, ये तो खोटी अठन्नी है, ये तो नहीं चलेगी, इस तरह से बोलकर उसे क्या है वहां से भगाने का प्रयास करता है। जब रामी ये कहती है कि मेरी अठन्नी तो अच्छी थी, ये मेरी अठन्नी नहीं है, मैंने खोटी अठन्नी नहीं दी, तब उसने अपने नौकरों को बुलाया और उसे धक्के मारकर वहां से निकाल दिया। अब जो है रामी वहां से बड़बड़ाते हुए वहां से चल पड़ती है। यहाँ पर देखिए कि वही नौकर उस खोटी अठन्नी को उठाकर बनिए के हाथ में देते हैं और कहते हैं कि ये अठन्नी किसी और दिन काम आ जाएगी, ये ले लीजिए लाला, इस तरह से उसे देते हैं। तो इस कहानी से हमें ये पता चलता है कि जो माँ है अपनी ममता को भी निछावर करते हुए अपनी बच्ची के प्राण बचाने के लिए उसे पंजाबी के हाथों में बेच देती है। और मनुष्य भूख के कारण कुछ भी करने के लिए वो तैयार हो जाता है, अपने पेट की आग बुझाने के लिए, ये भी इस कहानी से हमें पता चलता है। साथ ही साथ समाज में कुछ ऐसे लोग हैं जो कि गरीबों पर इतने अत्याचार करते हैं और धोखा देने में कोई चूक नहीं करते, ये बनिए से पता चलता है। जैसे कि उसने खोटी अठन्नी को रामी की अच्छी अठन्नी से बदल दी और क्या है उसे धोखा दे दिया, जो कि अपनी बच्ची को बेचकर वो अठन्नी लेकर आई थी अपने पेट की आग को यानी बुझाने के लिए, लेकिन वहां पर भी उसे धोखा मिलता है। समाज में ऐसे कुछ लालची लोग, स्वार्थी लोग हैं जिन्होंने क्या है अपने स्वार्थ के लिए दूसरों पर इतना बड़ा जुल्म करते हैं, ये भी इस कहानी से पता चलता है। तो कहानी आपकी एक बच्ची, यह भी कहानी इतनी ही थी। अगली कक्षा में किसी और कहानी पर हम चर्चा करेंगे। धन्यवाद।